ये akashwani है। अब आप प्रियंका अरोड़ा से समाचार सुनिए। लोकसभा चुनाव के सातवें और अंतिम चरण के लिए प्रचार चरम पर है। राजनीतिक दलों के शीर्ष नेता जनसभाएं और रोड शो कर रहे हैं। इस चरण में पहली जून को सात राज्यों और एक केंद्र शासित प्रदेश की सत्तावन सीटों पर वोट डाले जाएंगे। मतगणना चार जून को होगी। प्रधानमंत्री और भाजपा के वरिष्ठ नेता नरेंद्र modi ने कहा है कि चार जून के बाद भ्रष्ट लोगों के विरुद्ध कार्रवाई और तेज होगी। झारखंड के दुमका एयरपोर्ट ग्राउंड में एक जनसभा में श्री modi ने आरोप लगाया कि झारखंड मुक्ति मोर्चा और कांग्रेस ने झारखंड को लूटा और धन संग्रह किया है। उन्होंने कहा कि भ्रष्ट मंत्रियों, सांसदों और अधिकारियों के ठिकानों पर हुई छापेमारी में भारी मात्रा में नकदी बरामद हुई है। उन्होंने आरोप लगाया कि झारखंड मुक्ति मोर्चा, कांग्रेस, राष्ट्रीय जनता दल और आईएनडीआईए गठबंधन भ्रष्टाचार और तुष्टिकरण का सबसे बड़ा उदाहरण बन चुके हैं। उधर उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री और भाजपा के वरिष्ठ नेता योगी आदित्यनाथ ने कैंपियरगंज क्षेत्र में एक रैली में कहा कि भाजपा सरकार ने गरीबों और वंचितों के लिए बहुत कुछ किया है। उन्होंने कहा कि केंद्र में तीसरी बार modi सरकार बनने के बाद 70 साल से अधिक उम्र के लोगों को अलग से आयुष्मान कार्ड दिया जाएगा। इसके अंतर्गत पाँच लाख रुपए का निशुल्क स्वास्थ्य इलाज मिलेगा। समाजवादी पार्टी प्रमुख अखिलेश यादव ने आज कुशीनगर जिले में एक रैली में भाजपा की आलोचना की। लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला ने कहा है कि निवर्तमान सत्रहवीं लोकसभा महिला आरक्षण विधेयक, तीन तलाक उन्मूलन और भारतीय न्याय संहिता जैसे विधेयकों को पारित करने के साथ ऐतिहासिक कानूनों के लिए जानी जाएगी। नई दिल्ली में आज akashwani समाचार से विशेष बातचीत में श्री बिरला ने कहा कि ये कानून देश को आगे ले जाएंगे और सकारात्मक बदलाव लाएंगे। उन्होंने कहा कि सत्रहवीं लोकसभा के दौरान हुई चर्चा और बहस वर्ष दो तक विकसित भारत के निर्माण के लिए एक रोड मैप के रूप में काम करेगी। वैश्विक निवेश बैंक गोल्डमैन सैक्स ने वर्ष 2024 के लिए भारत की सकल घरेलू उत्पाद वृद्धि दर का अनुमान बढ़ाकर 6.7 प्रतिशत कर दिया है। नवीनतम आंकड़ों के अनुसार रिजर्व बैंक से बड़ी मात्रा में लाभांश हस्तांतरण के कारण अतिरिक्त राजकोषीय बढ़त के साथ देश में निरंतर विकास गति की उम्मीद है। भारत में विकास की दर सशक्त बनी हुई है और मुद्रास्फीति के अप्रैल जून की अवधि में निचले स्तर पर आने की संभावना है।
मिजोरम में आइजॉल के ह्लिमेन में भूस्खलन के कारण 12 लोगों की मौत हो गई है। चक्रवात रेमल के कारण कल रात से भारी वर्षा और तेज हवाएं चल रही हैं। बचाव कार्य जोरों पर हैं। मुख्यमंत्री लाल डुहोमा ने आपदा राहत कोष के लिए 15 करोड़ रुपए की घोषणा की है। राज्य सरकार ने सभी सरकारी कार्यालयों और स्कूलों को बंद करने की घोषणा की है। चक्रवात रेमल से बांग्लादेश के तटीय इलाकों में तेरह लोगों की मृत्यु हो चुकी है। इस तूफान की वजह से बांग्लादेश के खुलना, बारिसल और चट्टोग्राम जैसे इलाकों में तीस हजार से अधिक घर नष्ट हुए हैं। चक्रवात से सैंतीस लाख से ज्यादा लोग गंभीर रूप से प्रभावित हुए हैं। भारत ने पापुआ न्यू गिनी में विनाशकारी भूस्खलन के बाद राहत, पुनर्वास और पुनर्निर्माण के प्रयासों के लिए 10 लाख अमेरिकी डॉलर की सहायता राशि देने की घोषणा की है। एंगा प्रांत में शुक्रवार को आए भूस्खलन में हजारों लोग दब गए और जान माल को काफी नुकसान हुआ। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा है कि भारत पापुआ न्यू गिनी की हर संभव सहायता के लिए तैयार है। हरियाणा में डेरा सच्चा सौदा के प्रमुख गुरमीत राम रहीम को चंडीगढ़ उच्च न्यायालय ने रणजीत सिंह हत्या मामले में दोषमुक्त कर दिया है। वर्ष 2021 में पंचकुला की सीबीआई अदालत ने गुरमीत राम रहीम को आजीवन कारावास की सजा सुनाई थी। फ्रेंच ओपन टेनिस के पुरुष डबल्स के पहले दौर में रोहन बोपन्ना और युकी भांबरी अपने अपने जोड़ीदारों के साथ पहले दौर में खेलेंगे। दूसरी वरीयता प्राप्त बोपन्ना और ऑस्ट्रेलिया के मैथ्यू एबडन का मुकाबला फिनलैंड के एमिल रुसवोरी और हंगरी के मार्टिन से होगा। इसके साथ ही ये समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ।